हमारी कंपनी में एक ह्यूज लॉस के बाद सभी स्टाफ की सैलरीज को कम कर दिया गया था, तो इन दिनों में काफी सेविंग्स कर रहा था, जिसमें मेरा एक बड़ा फैसला ये भी था कि मैं ऑफिस भी बस से जाया करूंगा। एक तो बस से जाना बहुत सस्ता पड़ता है और दूसरा बस का एक्सपीरियंस ही एकदम अलग होता है। हर दिन मुझे अलग अलग क्रिएचर्स देखने को मिलते हैं। अब जैसे आज ही ले लो, ये बहन जी कहीं से बहुत सारी शॉपिंग करके आई हैं। इससे साफ पता चलता है कि कहीं बहुत बड़ी सेल लगी थी। ये अंकल जी लगता है रात को ढंग से सोए नहीं है, इसलिए अपनी नींद को बस में पूरा कर रहे हैं। और ये बेचारा बच्चा, कोई बोझ ही होगा इसके सर पे जो अपनी जवानी में ये इतना काम कर रहा है। और देखो अब एंट्री होती है एक और इंसान की, जिसको नहीं आना चाहिए था, या शायद मुझे आज नहीं आना चाहिए था।
Pankaj, Pankaj, dance and all, हाँ डांस एंड ऑल, लगे रहो। वजन कम कर रहा है। रोशनी, रोशनी, फ्री का खाना, ठूसो ठूसो। Good evening boss, good evening.
Sorry man, तुम्हारा इस साल प्रमोशन नहीं हुआ, बट मेहनत करो, मैं नेक्स्ट ईयर देखूंगा। बाय the way काफी हैंडसम लग रहे हो।
आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं।
सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, फिर अचानक एक इंसान पार्टी में आता है। फिर थोड़ी ही देर में एक गोली की आवाज आती है और देखते ही देखते बॉस मेरे सामने जमीन पे गिर जाते हैं और वो इंसान वहां से गायब हो जाता है। अब डर बस इसी बात का है कि कहीं इसने मुझे पहचान तो नहीं लिया, तो मेरे लिए बेहतर यही होगा कि मैं इस बस से जल्द से जल्द उतरूं। हाश, मैं नहीं चाहता था कि ये मुझे पहचान ले। आखिर बॉस को मारने की सुपारी तो इसे मैंने ही दी थी।